हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका SNhindiknowledgepage में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिफेंस से जुड़े सिक्स जेनरेशन फाइटर जेट के बारे में बात करेंगे, क्योंकि अगले साल छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमान की टेस्ट फ्लाइट होने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों, अगर आपको किसी लड़ाकू विमान के बारे में जानना है कि वो कितना एडवांस है और कितना ताकतवर है, तो उसके लिए आपको उसकी पीढ़ी जाननी होगी, यानी उसके जनरेशन को चेक करना होगा। इस लड़ाकू विमान में कौन सा जनरेशन है। जैसे अमेरिका का एफ सिक्सटीन जो है वो फोर्थ जनरेशन का है और इंडिया के पास जो राफेल लड़ाकू विमान है वो 4.5 जनरेशन का है। इसके बाद आता है फिफ्थ जनरेशन, यानी कि पांचवी पीढ़ी के लड़ाकू विमान की श्रेणी। इस फिफ्थ जनरेशन के लड़ाकू विमान बनाने में तमाम देशों ने कोशिश की, लेकिन दो ही सक्सेसफुल विमान बन पाए हैं। एक है एफ थर्टी फाइव और दूसरा है एफ ट्वेंटी टू रैप्टर। ये दोनों ही अमेरिका ने बनाए हैं। अब इसके बाद आती सिक्स जनरेशन के लड़ाकू विमान की श्रेणी, लेकिन आज तक दुनिया में कोई भी सिक्स जनरेशन का लड़ाकू विमान नहीं बना पाया है। लेकिन इसको लेकर दो देशों में जबरदस्त कंपटीशन है, उसमें एक है अमेरिका और दूसरा है रशिया। और जो भी देश ये सिक्स जेनरेशन फाइटर जेट को बना लेगा, उस देश की वायुसेना को दुनिया में नंबर वन माना जाएगा, क्योंकि इसके सामने दुनिया की कोई भी वायुसेना टिक नहीं सकती है। तो दोस्तों, हुआ कुछ ये है कि जैसा आप जानते हैं, America six generation fighter jet jet बना रहा है, जो एफ ए एक्स एक्स के नाम से बना रहा है। इस विमान को टक्कर देने के लिए रूस ने भी अपना एक हाइपरसोनिक विमान मिग 41 बना रहा था। इस विमान पर जो आज खबर निकलकर सामने आई है, उसने अमेरिका तक को भी हिला दिया है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि रूस ने इस सिक्स पीढ़ी के फाइटर जेट को बनाने की रफ्तार को जबरदस्त तरीके से बढ़ा दी है। और सबसे बड़ी खास बात यह है कि रूस ने अगले साल 2025 में इसकी पहली टेस्ट फ्लाइट को भी अंजाम दे सकता है। इसकी संभावना ज़्यादा है। आप अगले साल 2025 में वर्ल्ड का पहला सिक्स जेनरेशन फाइटर जेट उड़ते देख सकते हैं। बताया तो यहाँ तक जा रहा है कि रूस दुनिया की ऐसी टेक्नोलॉजी लगाने जा रहा है जो आज तक किसी भी लड़ाकू विमान में नहीं लगाई गई है। खबर के अनुसार रूस इसमें एक लेजर वेपन इंटीग्रेट कर सकता है, जिसकी वजह से वो अनलिमिटेड शॉट ले सकता है और किसी भी दुश्मन के खिलाफ आसमान में कंटिन्यूअस उसमें शॉट ले सकता है। उदाहरण के लिए सबसे ज़्यादा मिसाइल एक लड़ाकू विमान में लगभग 22 लगाई जा सकती हैं, जो कि अमेरिका के एफ फिफ्टीन में लगाई जाती हैं। और सारी मिसाइलें खत्म होने से पहले लड़ाकू विमान को लैंड करना होता है रीलोड होने के लिए। लेकिन लेजर वेपन में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि वह बिजली से चलने वाला हथियार है जो कि अनलिमिटेड शॉट ले सकता है और अगर निशाना चूक भी जाता है तो उसमें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। लेजर वेपन की वजह से आप कई लड़ाकू विमानों को अकेले मार सकते हैं या तब तक लड़ सकते हैं जब तक फ्यूल खत्म नहीं होता है। इस लड़ाकू विमान का सबसे बेस्ट फीचर होगा इसका हाइपरसोनिक होना।
आप जानते हैं कि वर्ल्ड में इस समय रूस ही एक ऐसा देश है जिसके पास हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी है। रूस ने इस हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करके उसने तीन अलग अलग तरह की मिसाइल बनाकर यूक्रेन के खिलाफ यूज भी कर चुका है। बाकी सभी देश, यहाँ तक अमेरिका, चीन, ये सभी हाइपरसोनिक मिसाइल को बनाने में लगे हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि रूस हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी में कितना आगे बढ़ चुका है। जय हिंद, जय भारत।